हलो बड़ीज ग्यान बाबा स्रीज में आप सभी का स्वागत है बचो बाबा का फंडा में आज हम डिस्कस करने वाले हैं C3 और C4 साइकल के बारे में देखिए इन दोनों साइकल में बटा चार कुशन बहुत इंपोर्टेंट हैं पहला सवाल कि फर्स्ट स्टेबल प्रॉड तो सी 3 के लिए 4 सवाल, C4 के लिए 4 सवाल, 8 सवाल बनते हैं बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कुश्चन नीट में खूब आता है तो इसका फंडा बाबजी ने क्या बनाया है देखते हैं चरह इसका फंडा बाबजी ने बनाया है तुम पहले तुम पहले रोवो तुम पहले रोव पिंकु तुम पहले रोव पिंकु फिर पिर ओरेंज पाओ पिर ओरेंज पाओ टिंकु तुम पहले रोव पिंकु फिर ओरेंज पाओ टिंकु इसमें वह सारे सवाल आजए आठ सवाल यहां से कवर होंगे कैसे ज़रा देखिएगा तो सबसे बले बात करते हैं तुम का मतलब यहाँ पर T से हो जाएगा तुम मतलब T और T से हो जाएगा 3 मतलब हम C3 की बात कर रहे हैं तुम में T आएगा और T से हो जाएगा 3 और फिर का मतलब 4 फिर हो जाएगा 4 तो C4 यानि उपर वाला फंडा C3 के लिए और नीचे वाई लाइन C4 के लिए है ठीक है अब यह जो लिखा है पहला तो यह पहले जो लिखा हुआ इसका मतलब है कि पहला stable product तो पहला stable product C3 cycle में जो पहला stable product बनता है बेटा वो होता है पहले मतलब P और P का मतलब क्या हो जाएगा पहले का मतलब P रो का मतलब R पिंकू का मतलब अभी बताएंगे ठीक है ओरेंज का मतलब O पाओ का मतलब P और टिंकू अभी बताएंगे आप ठीक है आप देखो यहाँ पर बेटा C3 cycle में जो पहला stable product है वो P से start होगा देट इज फासफो ग्लिसरिक एसिड और C3 cycle का नाम C3 cycle है क्यों क्योंकि फासफो ग्लिसरिक एसिड जो पहला stable product है वोटा उसमें तीन कार्बन होती तीन कार्बन इसलिए इसका नाम C3 है अब यहाँ पर O का मतलब क्या हो जाएगा वो भी पहला stable product है oxaloacetic acid और oxaloacetic acid में बटा 4 कार्बन होंगी इसलिए C4 cycle नाम पड़ा तो इसका मतलब इसमें 4 कार्बन हो जाएगी टोटल 4 कार्बन होंगी यहाँ पर यहाँ पर 4 कार्बन हो जाएगी तो क्या पता चल गया कि C3 cycle में पहला stable product PGA और C4 में oxaloacetic acid है PGA में 3 कार्बन इसलिए C3 cycle का नाम C3 है और oxaloacetic acid में 4 कार्बन है इसलिए उसका नाम C4 cycle है पहले stable product में जितनी कार्बन होंगी उसी के आधार पर cycle का नाम हो अब आगे बढ़ते हैं रो में RR है R का मतलब हो जाएगा यहाँ पर RUBP RUBP और इधर पाव में PRI हो जाएगा फास्फो इनाल पाइरवेट यह है राइबुलोज बिस फास्फेट और यह है फास्फो इनाल पाइरवेट यह क्या है यह है प्राइमरी एक्सेप्टर पहले C3 या C4 cycle फिर पहला stable product आपने याद कर लिया अब आते हैं प्राइमरी एक्सेप्टर तो C3 cycle में जो प्राइमरी एक्सेप्टर CO2 का हो RUBP है और C4 cycle में PEP है clear अब RUBP में जो पिंकू है पिंकू से पास से आप कर लो 5 पास से क्या कर लो 5 यानि RUBP में 5 कारबन है ठीक और इधर पाओ टिंकू टिंकू की अगर बात करें तो टिंकू टी और टी से हो जाएगा थिरी टी से क्या हो जाएगा थिरी तो तीन कारबन फास फो इनाल पाइरवेट में है यहां दो को टूम में भी टी था और इसका मतलब भी थिरी था लेकिन यहां थिरी का मतलब था C3 cycle और यहां जो टिंकू में टी है इसका मतलब तीन कार्बन और तीन कार्बन कहां पर फास्फोइनाल पायरवेट में अब मैं फिर से समराइज कर रहा हूँ इस पूरे टॉपिक को ठीक है ध्यान दीजेगा C3 cycle में पहला stable product PGA है जिसमें 3 कार्बन है इसलिए cycle का नाम C3 है primary acceptor RUBP जिसमें 5 कार्बन है C4 cycle में पहला stable product Oxelastic Acid है जिसमें 4 कार्बन इसलिए cycle का नाम C4 है इसके लिए primary acceptor C4 cycle में PEP है और इसमें 3 कार्बन है तो टोटल 8 सवाल यहां से बन चाएंगे तो 8 सवाल कैसे हाथ करेंगे तुम पहले रो पिंकू फिर औरेंज पाव टिंकू अगर यह fund आपको अच्छा लगा हो क्योंकि फंडे को बनाने बहुत टाइम लगता है तो वीडियो को लाइक और सेयर कर देना अगली वीडियो में मैं आपके लिए क्याओंगा एक बहुत ही बेहतरीन फंडा जो होगा जबर्दस सांदार और चांदार मैं हूँ डॉक्टर हरियोम कंगवार चैंद